आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
The domain of y equal to cos inverse x square minus four is. तो यहाँ पर हमें डोमेन फाइंड करने में जो वैल्यू हम असाइन करते हैं, तो यहाँ पर क्या असाइन करेंगे, x की वैल्यू। x की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, डोमेन फाइंड करने के लिए इसे ऐसे लिखेंगे, cos inverse x square minus four equal to y, and cos inverse को इस साइड लेफ्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, cos y equal to x square minus का फोर। अब हम जानते हैं कि cos y की रेंज क्या होती है, cos y is always lie between minus one and one. Value put करेंगे cos y की तो क्या आ जाएगी हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस का four is less than equal to one and minus one से ग्रेटर देन इक्वल होगा। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। अगर हम क्या करें, ऐड फोर, अगर हम फोर ऐड करेंगे दोनों तरफ तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में क्या आ जाएगा, three is less than equal to x square is less than equal to five and x square से हमारे पास दो वैल्यू आएंगे, एक तो प्लस में एक निगेटिव में। तो हम यहाँ से देखेंगे, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, रूट थ्री से ये बड़ा होगा एक्स एंड लेस देन होगा रूट फाइव से। जब हम माइनस वैल्यू लेंगे तब हमारे पास क्या आएगा, एंड माइनस रूट फाइव से ये बड़ा होगा एंड किससे छोटा होगा, माइनस के रूट थ्री से। तो हम क्या लिख सकते हैं, x belongs to minus का रूट फाइव कॉमा माइनस का root three union root three comma root five. तो हमारे पास ये किसकी x की वैल्यू आ जाएगी, यही हमारी डोमेन होगी, यही फाइनल आंसर होगा, ऑप्शन ट्रू होगा, ऑप्शन फोर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।